टोक्यो Olympics 2021 में भारत इतिहास में पहली बार इतने मेडल लेकर आया। 2012 लंदन ओलंपिक्स के बाद भारत को ओलंपिक्स में पहला गोल्ड मेडल मिला। ये कारनामा कर दिखाया Neeraj Chopra ने। सबसे पहले तो मैं नीरज भाई को पूरे इंडिया की ओर से thank you बोलना चाहूँगा। Thank you पूरे इंडिया को ओलंपिक्स में राष्ट्रगान सुनाने के लिए, thank you Bharat का गौरव बढ़ाने के लिए। ये गोल्ड ऐसे ही नहीं मिला, इसके लिए Neeraj Chopra ने बहुत सेक्रीफाइस किए हैं। आइए हम शुरू से शुरू करते हैं। 24 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे पानीपत के खांद्रा गांव में एक बच्चे का जन्म हुआ, जिसे लोग आज Neeraj Chopra के नाम से जानते हैं। इनकी एजुकेशन डीएवी कॉलेज चंडीगढ़ से हुई। बहुत कम उम्र में ही इन्होंने अपना करियर जैवलिन में बनाने का फैसला लिया। महज 16 साल की उम्र में इन्हें वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में हिस्सा लेने का मौका मिला। वहां इन्होंने अपने भाले से छियासठ दशमलव सात पाँच मीटर दूरी नाप दी, लेकिन वो 19वें स्थान पर रहे। पर जैसे जैसे इस खेल में अनुभवी होते गए, इनका प्रदर्शन और बेहतर होता गया। 2016 में इन्होंने इंडियन आर्मी ज्वाइन की। इनकी रैंक नायब सूबेदार थी और इन्हें विशेष सेवा पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। साल 2012 में इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा। साल 2016 में साउथ एशियन गेम्स में 82.23 मीटर थ्रो के साथ इन्होंने गोल्ड जीता। साल 2016 में ही आईएएएफ वर्ल्ड अंडर 20 में 86.48 मीटर थ्रो के साथ गोल्ड जीता। साल 2018 में कॉमनवेल्थ गेम में 86.47 मीटर भाला फेंककर अपना बेस्ट परफॉर्म किया और गोल्ड जीता। साल 2018 में ही एशियन गेम्स में 88.06 मीटर थ्रो के साथ नेशनल रिकॉर्ड बना दिया। साल 2018 में इनको अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया। इसके बाद इनके शोल्डर में इंजरी होने के कारण किसी गेम्स में ये पार्टिसिपेट नहीं कर पाए और अब टोक्यो Olympics 2021 में ज़बरदस्त कमबैक किया और भारत को गोल्ड दिलाया और 2021 में गोल्ड जीतने वाले दूसरे इंडियन एथलीट बने।
गोल्ड जीतने के बाद अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एक खिलाड़ी के लिए सबसे बड़ी बात होती है फोकस, ट्रेनिंग पर फोकस। मेडल चाहते हैं बाद में, पहले चाहते हैं ट्रेनिंग पर फोकस। और इसी फोकस को बरकरार रखने के लिए Neeraj Chopra ने एक साल पहले ही अपने मोबाइल से किनारा कर लिया था। अधिकतर वो अपने मोबाइल को ऑफ रखते थे। नीरज भाई के इस जज्बे को पूरे इंडिया की ओर से मैं दिल से सलाम करता हूं। इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।